हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूटूब चनल पर तो गाइस आज की सुड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर वाइफाई हॉटी स्पोर्ट में पासवर्ड नहीं लग रहा है या फिर चेंज नहीं हो रहा है तो कैसे आप पासवर्ड को सेंज करेंगे या फिर नया पासवर्ड लगाएंगे इस उड़ों में हम आपको बताने वाले हैं तो वीडियो में बने रहे है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए आगे भी आप ऐसे ही इंट्रेस्टिंग उडियो पाने वाले हैं तो सबसे पहले क्या करना है आपको अपने सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एक उप्सन मिलेगा कनेक्शन एंड सेरिंग का या फिर वाइफाई होटी स्पोर्ट नाम का तो आपको चेक करना है वाइफाई पे क्लिक करके कि यहाँ पर तो नहीं है तो यहाँ पर नहीं है तो हम बैक आते हैं यहाँ पर क्लिक करते हैं कनेक्शन एंड सेरिंग पे तो यहाँ पर हमें option मिल जाता है personal hot spot या फिर गाई सबसे आसान है आप क्या करना notification बार को open करना है और यहाँ पर hot spot मिल जाएगा देखिए personal hot spot इस परकार का logo है आपको इस पर click कर देना है अगर एक बार click करेंगे तो यह on होगा लेकिन अगर आप इस पर tap के रहेंगे इस पर दबा के रहेंगे तो आप इसके setting में आ जाएंगे तो देखिए यहाँ पर हम आ चुके हैं अब यहाँ पर एक option लेगा personal hot spot settings तो आपको गाईस इस पर click कर देना है click करने के बाद अगर अपने आप device का नाम change करना चाहते हैं तो इस पर click करना है अब यहाँ पर एक security का option है अगर आप guys आपको password बदलना या फिर password लगाना है तो यहाँ पर click कर देना है click करने के बाद अब guys यहाँ पर देखिए none वाला option है आपको यहाँ पर click करना या यहाँ पर तो मैं इस दोसरे वाले पर click करता हूँ click करने के बाद यहाँ पर password बनाने का एक option है का इस पर click करना है और यहाँ पर आप जो भी password देना चाहते हैं हिंदी में इंगलिस में या फिर किसी भी देखिए symbol से तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर आपको उपर इस पर click कर देना है सही पर जैसे ही सही पर click करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं password हमारा लग चुका है password आप इसी परकार change भी कर पाएंगे तो guys आज की वीडियों बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू, have a nice day